Good morning students, hope सभी आप सभी लोग ठीक होंगे। Uh, अभी तक हम लोगों ने दो चैप्टर पढ़ लिया है। फर्स्ट चैप्टर था हमारा introduction to IT and ITS, और सेकंड चैप्टर था data entry, entry and keyboarding skills. Third chapter है आपका डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन। तो let's start. Introduction. In early days, manual typewriter were used for typing a document, which was replaced by electronic typewriter, and now a computer is used for this purpose. तो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, यानी कि लास्ट, लास्ट जो चैप्टर था उसमें आपको मैनुअल टाइपराइटर के बारे में दिख-, बताया था और दिखाया भी था आपको वीडियो कि कैसे होता है मैनुअल टाइपराइटर, उसमें कैसी टाइपिंग होती है। तो मैनुअल टाइपराइटर में प्रॉब्लम ये होती थी कि एक बार अगर उसमें कोई भी चीज़ें एरर आ गई या गलती आपने टाइप कर दिया तो उसको इरेज करना आसान नहीं होता था, या फिर आपको फिर से दोबारा पूरे टेक्स्ट को आपको टाइप करना होता था और आपको बार-बार, अ, एक लाइन पूरा होने के बाद आपको हैंडल को राइट हैंड साइड पर शिफ्ट करना होता था। ठीक है, तो इसमें बहुत परेशानी होती थी। तो इसको रिप्लेस करने के बाद आपको आया इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर। इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर आने के बाद आप जो टाइपिंग थी उसमें आप, आ, कुछ हद तक जो एरर थे उनको क्या कर सकते थे, सही कर सकते थे। वो भी पूरी तरह नहीं, कुछ ही लाइन को आप, आ, कुछ ही लाइन के एरर को आप सही कर पाते थे। ठीक है, तो एक बार मैंने आपको मैनुअल टाइपराइटर तो दिखाई दिया है, आपको मैं, आ, जो इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर होता है वो भी आपको आज दिखा देता हूँ। ठीक है, लेट्स ऑन द वीडियो, ये आपका स्टार्ट करते हैं। ठीक है, इसको बड़ा कर लेते हैं। ओके, ये देखिए, ये आपका है एक इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर। तो देखिए सारे की आपके जो मैनुअल टाइपराइटर पे थे वैसे ही बने हुए हैं, यानी कि यहाँ पर आपका नंबर्स है, यहाँ पर अल्फ़ाबेट नम-, लेटर्स है, यहाँ पर इंटर है, यहाँ पर बड़ा वाला शिफ्ट, स्पेस बटन है। ठीक है, लेकिन मैनुअल में आपको स्क्रीन नहीं होता था, इसमें छोटा सा एक स्क्रीन दिया हुआ है और इसमें आपको हैंडल को आगे पीछे करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसमें क्या होता था, एक लाइन आपका टाइप हो जाता था तो फिर उसको हैंडल को राइट हैंड साइड में शिफ्ट करना होता था, तो इसमें आपको शिफ्ट करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Most typewriters don't turn on like this.
देख सकते हैं ऑन करने के लिए इसने एक स्विच दबाया, यहाँ पर ये स्टार्ट हो रहा है। ये आपका start हो चुका है Printer.
All right, so now we're in. So immediately what you get is you get this word processing display.
ये पेपर आपका similar लगेगा जैसे पिछले वाले manual typewriter में आपके लगते थे वैसे ही लगेंगे।
You'll notice that there's a switch here that says type and word processing. We're on word processing, word processing now. So when I type stuff, which is gonna be hard to do with where you are as the camera,
यहाँ पर कुछ की है ये आपको बता रहा है।
you'll see it appears on the screen.
उसके अलावा इसमें आपको पेज को एक बार सेटअप करने के बाद आप correction कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं, आपको इतने में कम से कम तीन या चार लाइन ही दिखेगी और उसी में आप Correction कर पाते
The typewriter is not actually typing anything. Now the beautiful thing about this is that you can write documents on the screen before you even print it. And it warns you if you've made a typo. It doesn't think typo is a word. So once you hit the spacebar, it beeps you to tell you you may want to rethink that, which is select D.
ठीक है।
Oh, it's not great, but
देखिए इसमें कम से कम आपको चार लाइनें दिखेगी।
it shows you the power of a machine like this. Now, sadly, and I'm, I bet a lot of people who bought these machines were very disappointed in this, the actual computer, I have no idea what system this is, but it is incredibly slow.
पेज फिल्म पर ये एक टाइपिंग कर रहा है। यहाँ पर कुछ settings दिए गए फ़ॉन्ट के लिए, ruler के लिए, एडिट करने के लिए, ठीक है, layout change करने के लिए, यहाँ पर प्रिंट करने के लिए, up और down करने के लिए, देख रहे हैं।
If we want to just scroll through this, it has to redraw line by line, and it is not fast.
ये देखिए, ये बैक स्पेस करने के लिए यानी कि डिलीट बटन का यूज होता है, बैक में जाने के लिए ये shift button, enter या return button.
If we hit code and the down arrow, it will redraw the entire screen, but even that, this is not fast at all.
यहाँ पर और भी कुछ चीज़ें दी गई है।
This is very, very slow. So yeah, it's useful in that you can review an entire document before you print it, but this is not at all what I'd
यहाँ पर लॉक, caps lock on करने के लिए, बड़ा लिखने के लिए टैब भी दिया गया है, एग्जिट बटन दिया गया है, ठीक है, ये पावर button है ऑन करने के लिए। और यहाँ पर रूलर भी दिया गया है, देखिए auto, page in, under, spell, cursor bank, ये सारी चीज़ें थी। ऐसा था आपका इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर। चलिए, तो नेक्स्ट है Word processing, data processing, communication and presentation are the most common activities performed in an office. तो ऑफिस में जनरली आप लोग क्या, हम लोग क्या करते हैं, वर्ड प्रोसेसिंग यानी कि कोई भी लेटर जब हम कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, वर्ड पर काम करते हैं, या डेटा प्रोसेसिंग यानी डेटा बनाते हैं, कम्युनिकेशन यानी कि बात करते हैं, बात करने वाली चीज़ें बनाते हैं, एनिमेशन बनाते हैं, प्रेजेंटेशन बनाते हैं, यानी कि कोई भी अगर आपका प्रोडक्ट है, आपकी कंपनी कोई प्रोडक्ट बना रही है तो उसको बेचने के लिए पहले प्रेजेंटेशन तैयार किया जाता है, बड़े बड़े कंपनी के सामने दिखाया जाता है, ठीक है। उसके बाद वो प्रोडक्ट मार्केट में आता है। तो ये सारी चीज़ें ऑफिस में होती है। वर्ड प्रोसेसिंग किया जाता है, वर्ड टाइप किया जाता है, डॉक्यूमेंट बनाया जाता है, डेटा स्टोर किया जाता है, कम्युनिकेशन बनाया जाता है, ठीक है, प्रेजेंटेशन तैयार किया जाता है। ये सारे एक्टिविटीज़ आपके ऑफिस में होती है। Office productively sorry office productivity software is use to perform these activities effectively. तो ऑफिस के ये सारे प्रोडक्टिविटी जो चीज़ें होती है वो सॉफ्टवेयर के द्वारा यूज होती है, ठीक है। यानी ऑफिस में ये सारे जो काम हो रहे हैं वो कैसे होते हैं, आजकल Computer पर सॉफ्टवेयर के द्वारा यूज होते हैं। A document is a paper with written content and the process of preparing, sorry, preparing a document is called documentation. एक डॉक्यूमेंट क्या होता है, एक पेपर होता है जिस पर कुछ कंटेंट लिखे रहते हैं, या फिर प्रिपेयरिंग अ डॉक्यूमेंट को हम डॉक्यूमेंटेशन बोलते हैं, ठीक है। तो डॉक्यूमेंटेशन क्या हो गया, आ, अगर हम कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, डॉक्यूमेंट का मतलब क्या कि कोई भी चीज़ का रिटर्न फॉर्म में बना रहे हैं, ठीक है। जैसे कि किसी का बायोडाटा बना रहा है, आ, किसी कंपनी का डिटेल्स बना रहा है, एक कंपनी में कितने लोग काम करते हैं, अगर कोई कंपनी किसी को हायर कर रही है तो उसका डिटेल लेती है, ठीक है, वो कितना पढ़ा है, कहाँ से कहाँ रहता है, कौन कौन सा काम कर सकता है। और मान लीजिए सौ लोग हैं, सौ लोग काम कर रहे हैं, तो बहुत सारे उसके लिए डॉक्यूमेंट तैयार करने होते हैं। तो ये सारी चीज़ों जब प्रिपेयर करते हैं हम किसी भी डॉक्यूमेंट को तो उसको बोला जाता है documentation. Documentation is required to preserve the content for a long period और to be use as evidence. तो डॉक्यूमेंटेशन आपका लॉन्ग पीरियड के लिए बनाया जाता है ताकि किसी भी प्रकार के एविडेंस को आप सुरक्षित रख सकें, ठीक है।
The document can be letter, reports, thesis, manuscript, legal document, books etcetera. तो डॉक्यूमेंट में क्या क्या हो सकते हैं? या तो एक पेपर पे लिखा हुआ लेटर्स हो सकते हैं, किसी सब्जेक्ट का रिपोर्ट्स हो सकता है, थेसिस हो सकते हैं, मैन्यूस्क्रिप्ट हो सकता है, लीगल डॉक्यूमेंट हो सकते हैं यानी कानूनी कागजात, बुक वगैरह भी हो सकता है। A handwritten document can have certain disadvantage like understanding the specific handwriting. तो हैंड रिटन डॉक्यूमेंट में एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये होता है कि बहुत सारे लोगों की राइटिंग आपको समझ में नहीं आती। बहुत सारे लोग जो घसीट कर लिखते हैं तो वो आपको कभी भी समझ में नहीं आ सकती है, उसे वही लोग समझ सकते हैं। जैसे डॉक्टर की राइटिंग हो गई, वकील की राइटिंग हो गई, ये वही समझ सकते हैं, दूसरा नहीं समझ सकता है। तो हैंड रिटन डॉक्यूमेंट में ये परेशानी आती है, राइटिंग सभी को उनकी राइटिंग समझ में नहीं आ सकती है। With the advance with the advancement in computer hardware and software technology, the process of handwriting documentation consecu- uh, consequently automated to computer word processing. तो Computer हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी के मदद से हैंड रिटन डॉक्यूमेंट को क्या किया गया है, बदल दिया गया है अब Computer वर्ड प्रोसेसिंग में। यानी जो आप हैंड से डॉक्यूमेंट तैयार करेंगे वो Computer से तैयार कर सकते हैं। तो Computer में क्या होता है कि आपकी डिफरेंट राइटिंग नहीं हो सकती है। Computer में जो लेटर लिखा है वो एक ही फ़ॉन्ट का होता है, फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं लेकिन जो लेटर होते हैं वो सेम ही लेटर होते हैं, ठीक है, उसमें राइटिंग की प्रॉब्लम नहीं होती। A data entry operator should uh, possess the skill, use the office productivity tools with a good typing speed. तो अगर uh, कोई एक डेटा एंट्री ऑपरेटर है तो उसको क्या होना चाहिए, ऑफिस प्रोडक्टिविटी टूल्स के बारे में उसको सारी नॉलेज होनी चाहिए। ऑफिस प्रोडक्टिविटी टूल का मतलब जिस पर ऑफिस का काम होता है, जैसे कि अगर आपको टाइपिंग करना है, डॉक्यूमेंट बनाना है तो वर्ड वर्ड पर काम करना आना चाहिए। अगर आप कोई अकाउंटिंग का काम कर रहा है तो उसको एक्सेल पे काम करना आना चाहिए, टैली सॉफ्टवेयर पर काम करना आना चाहिए। प्रेजेंटेशन कोई तैयार करता है, प्रोडक्ट का प्रेजेंटेशन तैयार करना होता है, ठीक है, तो उसके लिए प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर पर काम करना आना चाहिए। डिजाइनिंग का कोई काम है तो उसके लिए डीटीपी सॉफ्टवेयर से आते हैं, उस पर काम करना आना चाहिए। तो उसके जिस जो भी डेटा एंट्री ऑपरेटर है, जिस जिस सेक्टर में है, जिस क्षेत्र में वो काम कर रहे हैं, उस क्षेत्र के प्रोडक्टिविटी जो सॉफ्टवेयर है उस पर अच्छी तरह उसकी पकड़ होनी चाहिए और एक अच्छा टाइप स्पीड उसके पास होनी चाहिए। एक गुड टाइपिंग स्पीड उसके पास होना बहुत ज़रूरी है। Although typing skill is the essential category for data entry operator, तो टाइपिंग स्पीड आपकी एक इसेंशियल चीज़ है, यानी कि आपको टाइपिंग आना ही चाहिए। अगर ऑफिस में आप काम कर रहे हैं और टाइपिंग ऑपरे डेटा एंट्री ऑपरेटर है तो आपकी कीबोर्ड की स्किल बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। A little care has to be taken while using the word processing software. जब भी आप वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर पर काम कर रहे हैं तो थोड़ी बहुत आपको केयर करनी पड़ती है, यानी कि अगर आप टाइप भी करते हैं, स्पीड में टाइप करते हैं तो बहुत सारी मिस्टेक आपसे होती है। तो डॉक्यूमेंटेशन में अगर लीगल डॉक्यूमेंटेशन बना रहे हैं, कंपनी के लिए काम कर रहे हैं, तो प्रोफेशनल वर्कर है आप, तो वहाँ पर आपकी गलतियों को बर्दाश्त नहीं किया जाता है। तो इसमें आपको ख्याल रखना होता है कि कम से कम मिस्टेक हो। A typist used to hit the space bar a number of time to arrange the text. तो पहले वाले जो मशीन था, मैनुअल टाइपराइटर था, उस पर एक टाइपिस्ट को बार बार क्या करना होता था, नंबर ऑफ टाइम, बहुत बार टेक्स्ट को अरेंज करना पड़ता था। This is not required in computer. अब उसको बार बार एक ही बार आपको बस सेटिंग करनी होती है और बस आपको टाइप करना शुरू करना होता है। बार बार आपको स्पेस बार या नंबर ऑफ टाइम स्पेस आपको यूज नहीं करना पड़ता है या पेज को सेटअप नहीं करना पड़ता है, ये सारी प्रॉब्लम नहीं होती है। At the automated features for editing and formatting are available. Automated feature आपके Computer के वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में होता है, जिससे आप एडिट भी कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट भी कर सकते हैं। Word processing is the use of computer software to enter, edit, format, store, retrieve and print the document. Word processing software का यूज Computer में कैसे होता है, तो क्या-क्या काम के लिए होता है, तो आ, कोई भी डेटा को इंटर करने के लिए, उस डेटा को एडिट करने के लिए, फॉर्मेट करने के लिए। फॉर्मेट का मतलब क्या होता है, उसमें डिजाइनिंग देने के लिए, उसके फॉन्ट को चेंज करने के लिए, कलर करने के लिए। स्टोर का मतलब उसको सेव करने के लिए, रिट्रीव का मतलब एक बार सेव चीज़ें कर दिए, दोबारा ज़रूरत पड़े तो आप उसको यूज कर सकें। उस डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए, ये सारी चीज़ें आपके वर्ड प्रोसेसिंग के अंदर आती है Computer सॉफ्टवेयर में। A document can be letter, notice, report, business correspondence. एक डॉक्यूमेंट आपका letter, notice, report, business correspondence, ये सारी चीज़ें हो सकती है।
Word processor is a computer application use for the production of printable material. Word processor क्या होता है? एक Computer एप्लीकेशन होता है जिसमें आपका यूज किया जाता है प्रिंटेड प्रिंटेबल मटेरियल को प्रोड्यूस करने के लिए। प्रिंटेबल मटेरियल का मतलब आप जो भी Computer में टाइप कर रहे हैं उसको प्रिंट कर सके, हार्ड कॉपी के रूप में आप निकाल सके। हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी के बारे में आपको सबको पता होगा। हार्ड कॉपी का मतलब होता है जो आप पेजेज यूज करते हैं, बुक या फिर कॉपी या पेजेज, उसको हार्ड कॉपी बोला जाता है, ठीक है। और प्रिंटेड मटेरियल का मतलब कि उस पर कुछ छपा हो तो वो हो गया प्रिंटेड प्रिंटेबल मटेरियल, ठीक है। तो प्रिंटेबल मटेरियल निकालने के लिए वर्ड प्रोसेसर का यूज किया जाता है। In the beginning Word Star was the most widely used word processing software. तो अगर बिगिनिंग की बात की जाए तो वर्ड स्टार एक सॉफ्टवेयर था वर्ड प्रोसेसिंग का ही, जो कि सबसे पॉपुलर था वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में। There are several limitation to using a typewriter which are given below. तो अगर आप एक नॉर्मल मैनुअल टाइपराइटर यूज करते हैं तो उसमें बहुत सारी लिमिटेशन होती है। ये मैंने पहले भी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, फिर एक बार मैं बता देता हूँ। नंबर वन पर है, in case of any typing error the whole sheet is required to be type again. अगर एक डॉक्यूमेंट में कुछ टाइप कर रहे हैं और कुछ एरर आ गया तो आपको दोबारा पूरा शीट क्या करना होता है, टाइप करना पड़ता है। To send same letter to or more person with different addresses require multiple typing effort. अगर आपको एक ही लेटर, सेम लेटर आपको दो या चार लोगों को देना है या भेजना है तो आपको उसको बार बार क्या करना होगा, टाइप करना पड़ता है। जबकि Computer में ऐसा नहीं होता। Computer में एक बार आप टाइप कीजिए, उसके दस कॉपी बीस कॉपी, या अगर सेंड करना है उसको तो आप हज़ार लोगों के पास भी एक बार में सेंड कर सकते हैं। Typewriter does not have all the required character और सिंबल। टाइपराइटर में सभी प्रकार के कैरेक्टर और सिंबल नहीं होते हैं, लिमिटेड कैरेक्टर ही उस पर रहते हैं। लेकिन Computer में आप देखेंगे तो बहुत सारी कीज होती है, जो कीज नहीं होती है वो आप स्पेशल कैरेक्टर के आपका ऑप्शन आता है उसके साथ, उसके अंदर आप वो स्पेशल कैरेक्टर को ले सकते हैं। It is not possible to product a document in a desire format using a typewriter. Typewriter में आप एक अपना आप जैसा डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं वैसा डॉक्यूमेंट नहीं बना सकते हैं, क्योंकि उसमें एक ही फॉन्ट में आप चीज़ें टाइप करते हैं, उसमें आप डिज़ाइन नहीं दे सकते, कलर नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप नहीं कर सकते हैं।
In the year 1974, Xerox company has introduced an electronic typewriter as an attempt to solve the problem of manual typewriter to some extent. ठीक है, तो नाइन नाइनटीन सेवेंटी फोर में जीरोक्स कंपनी थी जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर को सबसे पहले बनाया था या इंट्रोड्यूस किया था, और उन्होंने कोशिश की थी कि जो मैनुअल टाइपराइटर में जो प्रॉब्लम आ रही है उसको काफ़ी हद तक कम किया जाए। तो मैंने आपको इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर दिखाया भी है कैसा होता है। In electronic typewriter it is possible to make the change in content, make multiple copies with minor changes. Electronic typewriter में क्या होता है कि आप अगर कोई गलती करते हैं तो उसको अगर माइनर कोई गलती होती है तो उसको चेंज किया जा सकता है और एक ही कॉपी के मल्टीपल कॉपी निकाले जा सकते हैं। But it has a limited of very small size screen to display the content. तो मैंने आपको मशीन में दिखाया भी, तो उसका जो स्क्रीन होता है वो बहुत छोटा होता है। आपके जो Computer के स्क्रीन होते हैं उतने बड़े नहीं होते हैं। Its screen can view only one और टू लाइन्स, इसमें दो या तीन लाइन ही देख सकते हैं। In late 1970 with the development of computer software technology, word processing software was introduced. तो उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी के अर्ली में, सॉरी लास्ट में, लेट का मतलब लास्ट होता है, लास्ट में वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर इंट्रोड्यूस किया गया था, Computer सॉफ्टवेयर, ठीक है। In this software the document can be navigated, edited, formatted and printed. इस सॉफ्टवेयर में आप क्या कर सकते थे, उसको नेविगेट कर सकते थे। नेविगेट का मतलब आप अपने अनुसार उसको फॉर्मेट कर सकते थे, एडिट कर सकते थे, उसमें सुधार कर सकते थे, उसको डिजाइन कर सकते थे और उसके प्रिंट भी दे सकते थे। The modern word processors take advantage of G U I graphical user interface, providing some form of what you see is what you get. इसको विसवीजी भी बोलते हैं, विसवीजी एडिटिंग। तो जो मॉडर्न वर्ड प्रोसेसर है उसके बहुत सारे एडवांटेज है, उसमें सबसे ज़्यादा एक मेन जो एडवांटेज डाला गया है उसको बोला जाता है graphical user interface. Graphical user interface का मतलब जो माउस से आप सारे काम कर रहे हैं और छोटे-छोटे जो स्क्रीन पर छोटे-छोटे आइकॉन्स देख, देखते हैं, आइकॉन्स पर क्लिक करते हैं तो आपकी चीज़ें ओपन हो जाती है। ये सारी चीज़ें ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में आती है।
और इसके बाद इसको हम लोग what you see is what you get भी बोलते हैं, यानी कि जो आप देखते हैं सेम चीज़ें आप वैसा ही प्रिंट कर सकते हैं, जैसा आप चाहेंगे वैसा आप फॉर्मेट बना सकते हैं। This means the special effect on text are also visible on the screen. तो स्पेशल इफेक्ट भी डाल सकते हैं। Word processing software not only provide basic ability to enter and modify the text, but also provides efficient text manipulation functions that can be used for documentation. तो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर बस आपकी बेसिक एबिलिटी ही नहीं प्रोवाइड करता डेटा को एंटर या मॉडिफाई करने के लिए, इसके अलावे ये एफिशिएंट डेट टेक्स्ट मैनिपुलेशन करता है। इसका मतलब आप अपने टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को बहुत ही इफेक्टिव बना सकते हैं। ठीक है, इफेक्टिव का मतलब उसको बहुत ही आकर्षक बना सकते हैं। जैसे कि बहुत सारे आप बुक्स देखे होंगे तो बुक में आपके कलर पिक्चर दिए रहते हैं, ठीक है, बहुत सारे डिजाइन दिए रहते हैं। तो ये सारी डिजाइन कलरिंग ये कहाँ से हो पाती है? तो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर आपको स्पेशल इफेक्ट टेक्स्ट को डिजाइन करने की सुविधा प्रदान करता है। Modern word processor provide attractive features. Some of the feature provided by popular word processor are listed below. कुछ जो वर्ड प्रोसेसर में आप कर सकते हैं, अट्रैक्टिव फीचर दिए गए हैं। Create, edit, save, retrieve and print the document. एक आप किसी भी वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, उसको एडिट कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, रिट्रीव कर सकते हैं और प्रिंट भी कर सकते हैं। Select and move the text from one place to another in the document. एक डॉक्यूमेंट में आप टेक्स्ट या टेक्स्ट को मूव कर सकते हैं एक जगह से दूसरे जगह पर एक डॉक्यूमेंट में। Copy the text to other places within the document. अगर सेम चीज़ें आपको दोबारा लिखनी होती है, सेम लाइन लिखनी है या सेम पैराग्राफ लिखना है, तो आप उसको कॉपी और पेस्ट भी कर सकते हैं। मूव और copy a selected text from one document to any other document. तो क्या कर सकते हैं, अगर आपकी एक डॉक्यूमेंट में कोई चीज़ें लिखी हुई है और चाहते हैं कि वो सेम चीज़ें दूसरे डॉक्यूमेंट में भी आए, तो आप कॉपी और पेस्ट कर सकते हैं या मूव या मूव और कॉपी भी कर सकते हैं। वहाँ से हटाकर दूसरे डॉक्यूमेंट में डाल सकते हैं या कॉपी भी करेंगे, कॉपी करेंगे तो वहाँ भी रहेगा और दूसरे डॉक्यूमेंट में भी जाएगा।
Change the font size, font style of the text in the document. Document के फॉन्ट साइज को, फॉन्ट स्टाइल को, फॉन्ट का मतलब होता है जो आप लिख रहे हैं तो लिखने के साइज को बढ़ाया जा सकता है और स्टाइल उसको डिजाइन किया जा सकता है। Format paragraph as well pages, page को डिजाइनिंग किया जा सकता है, कलर किया जा सकता है, ठीक है। चेक स्पेलिंग एंड ग्रामर, अगर आपकी कोई स्पेलिंग में गड़बड़ी आती है टाइप करने के दौरान, एंट्री के दौरान, या ग्रामेटिकल मिस्टेक होता है तो ये सारी चीज़ों को आप सुधार सकते हैं। Create table, modify the size of the selected row, column और सेल। कॉम्बाइन वन और मोर डॉक्यूमेंट, आप एक साथ एक, एक से अधिक डॉक्यूमेंट को कॉम्बाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसमें टेबल बना सकते हैं, टेबल के साइज को बड़ा छोटा कर सकते हैं, रो और कॉलम को ऐड कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, डिजाइन कर सकते हैं, सारे काम कर सकते हैं। एक डॉक्यूमेंट में आप पिक्चर डाल सकते हैं, ग्राफिक्स भी डाल सकते हैं। Print the selected state text और selected pages of the document. आप अगर एक डॉक्यूमेंट टाइप किया गया है उसमें चार पेजेज अगर आप टाइप किए चाहते हैं कि दो, दो ही पेज आपका प्रिंट हो तो ये काम भी आप कर सकते हैं। Word processors are being used in the business, home and education, that is in the school and college, for uh, preparing letters, reports and many other different type of documents. Word processor का काम आपके बिजनेस के लिए, घर के लिए और एजुकेशन में भी होता है। तो एजुकेशन में अगर यूज हो रहा है यानी कि स्कूल और कॉलेज में भी यूज होता है। तो किस लिए? तो लेटर्स को टाइप करने के लिए, लेटर बनाने के लिए, रिपोर्ट्स बनाने के लिए और डिफरेंट टाइप के डॉक्यूमेंट को तैयार करने के लिए। Student use it for preparing project report and assignment. Student जो होते हैं वो प्रोजेक्ट प्रिपेयर करने के लिए या रिपोर्ट बनाने के लिए, प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाने के लिए, असाइनमेंट बनाने के लिए इसका यूज करते हैं। Teacher use word processor for preparing question papers and notes. Teacher इसका यूज क्वेश्चन पेपर को प्रिपेयर करने के लिए करते हैं या नोट्स बनाने के लिए करते हैं। Office suite is a collection of program which are useful for word processing, spreadsheet preparation, presentation and database management. एक ऑफिस सूट में आपकी क्या क्या सॉफ्टवेयर हो सकती है? तो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर हो सकता है, स्प्रेडशीट प्रिपरेशन हो सकता है, प्रेजेंटेशन हो सकता है एंड डेटाबेस मैनेजमेंट। ये सारे एक ही सॉफ्टवेयर के अंदर आ सकते हैं, ठीक है। एक ही ऑफिस सूट का मतलब होता है एक बंडल, एक बंडल में जिसमें ये सारे सॉफ्टवेयर आएंगे, ठीक है। There are several office suite, बहुत सारे कंपनी के अलग अलग ऑफिस सूट है।
We will be using LibreOffice because of its several advantage. हम लोग इस चैप्टर में, Chapter 3 में डिजिटल Documentation में लिब्रे ऑफिस के बारे में पढ़ेंगे। क्या तो अभी तक आपने एम एस ऑफिस पढ़ते आए हैं, एम एस ऑफिस सूट के बारे में पढ़ते आए हैं। एम एस ऑफिस में M S Word, M S PowerPoint, M S spreadsheet, X, M S Excel जिसको बोलते हैं हम, ये सारी चीज़ें आप पढ़ते हैं। तो अब हम डिफरेंट ऑफिस सूट के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है लिब्रे ऑफिस, क्योंकि इसमें बहुत सारे एडवांटेज दिए गए हैं। एक बार मैं बताना चाहूँगा, अगर आप एम एस ऑफिस पर काम करें या लिब्रे ऑफिस पर काम करें, बहुत सारे जो, जो चीज़ें हैं वो सिमिलर हैं, सेम है। बहुत सारे शॉर्टकट जो यूज करते हैं आप एम एस वर्ड में, सेम शॉर्टकट आप इसमें भी यूज करेंगे। ठीक है, तो दोनों आपका काम करना बराबर है। अगर आप एम एस वर्ड पर काम करना चाह जानते हैं तो लिब्रे ऑफिस के किसी भी वर्ड प्रोसेसिंग पर, प्रोसेसिंग पर काम करिए, स्प्रेडशीट पर काम करिए, तो कोई परेशानी नहीं होगी। दोनों पर आप एक पर अगर आप काम करना आसानी से जानते हैं तो दूसरे पर भी काम कर सकते हैं। ठीक है, तो इस पर हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।